Kia Seltos 2023 सामने खड़ी हुई है और इसके अंदर बहुत ही बड़ा बदलाव किया है इस बार किया ने। तो वो क्या बदलाव है इस वीडियो में आपको पता लग जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं आदित्य आप लोगों का स्वागत करता हूँ एक और नई वीडियो के अंदर। तो गाइज़ मैं बता दूं भैया, ये डीजल खड़ी हुई है, HTE base model खड़ा हुआ है और इसके अंदर अब आता है IMT। IMT आता है भैया पूरी किया के ही अंदर। आप सो, सोनेट लोगे तो उसके अंदर आपको IMT मिलेगा डीजल के अंदर, Seltos लोगे डीजल में IMT मिलेगा, कारन्स के अंदर भी आपको डीजल में IMT ही मिलने वाला है। मैनुअल का ऑप्शन ख़त्म कर दिया गया है, या फिर आपको ऑटोमेटिक मिलेगा या फिर IMT मिलेगा। तो इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना। आइए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो बात कर लेते हैं फ्रंट की। तो फ्रंट में आपको मिल जाती है किया की बैजिंग हुड के ऊपर, नीचे की तरफ आपको मिल जाती है tiger nose grille, silver finish के साथ मिलती है। ये आप देख सकते हैं इंडिकेटर हेलोजन मिलने वाले हैं आपको, पार्किंग लाइट्स मिलेगी, नीचे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलेंगे, फॉग लैम्प नहीं मिलते इसके अंदर। टोइंग हुक के लिए आपको यहाँ पर मिल जाएगा। नीचे काफ़ी बड़ा एयर डैम मिलने वाला है आपको, स्किड प्लेट आपको नीचे की तरफ सिल्वर कलर की मिलने वाली है। बात करते हैं साइड प्रोफाइल की, तो साइड प्रोफाइल आप देख सकते हो कुछ इस तरह मिलने वाली हैं। बात करते हैं अगर टायर प्रोफाइल की, तो टायर 16 इंचज़ का आपको इसके अंदर स्टील व्हील मिलने वाले हैं, फुल व्हील कवर के साथ। टायर प्रोफाइल आप देख सकते हो कुछ इस तरह मिलने वाली है आपको। और बीच में किया कि बैजिंग मिल जाती है, फेंडर पे इंडिकेटर मिल जाता है आपको बेस मॉडल होने के कारण। ORVM manually ही फोल्ड होंगे, मैनुअली ही एडजस्ट होने वाले हैं। ए पिलर पे आपको पियानो ब्लैक फिनिश का इस्तेमाल मिल जाएगा। बात करते हैं हैंडल्स की, तो बॉडी कलर हैंडल मिल जाएंगे। बी पिलर आपको इसके अंदर मैट ब्लैक फिनिश के साथ मिल जाएगा। रूफ रेल नहीं मिलने वाली इसके अंदर। और ये आप देख सकते हैं 50 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाएगा। ग्राउंड क्लियरेंस इसके अंदर आपको 190 mm की मिलने वाली है। ये देख सकते हैं rear profile Kia Seltos 2023 HTE base model की, ये डीजल वेरिएंट खड़ा हुआ है, IMT में आता है, दोबारा बता दूं। शार्क फिन एंटीना इसके अंदर आपको मिलने वाला है, हाई माउंटेन स्टॉप लैम्प मिल जाएगा ESS feature के साथ। किया की बैजिंग आपको बीच में मिल जाएगी। ये आप देख सकते हैं हेलोजन का सेटअप है पूरा टेल लैंप का। नीचे की तरफ आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। और बूट की बात करते हैं तो भाई बूट स्पेस आपको 433 लीटर का मिलने वाला है, काफ़ी अच्छा बूट स्पेस मिल जाता है। लगेज लाइट नहीं मिलेगी इसके अंदर। और स्पेयर व्हील आपको कुछ इस तरह मिलने वाला है। और गाइस बात करता हूँ अगर बेस मॉडल में कलर्स की, तो बेस मॉडल में दो ही कलर मिलते हैं, सिल्वर और वाइट। तो आइए गाइस बात कर लेते हैं अब ड्राइवर साइड डोर की। तो ड्राइवर साइड डोर में आपको कंट्रोल्स कुछ इस तरह मिलने वाले हैं। मैं बता दूं ये कंप्लीट ब्लैक इंटीरियर मिलेगा इसके अंदर। और ये देख सकते हैं मैनुअली एडजस्ट करने के लिए आपको यहाँ पे मिल जाती है पिन, प्लस आपको ऑल फोर पावर विंडो के कंट्रोल मिल जाते हैं। यहाँ पर बॉटल होल्डर मिल जाता है काफ़ी बड़ा। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे IMT है, और तो आपको दो पैडल मिलते हैं। इंजन का हुड ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको लीवर मिल जाएगा। Driver side driver side height adjustment आपको मिल जाती है। और ये आप देख सकते हैं गियर लीवर कुछ इस तरह मिलेगा आपको। इंटीरियर कंप्लीट ब्लैक मिलने वाला है Kia Seltos HTE 2023 का। तो आइएगा इस बात कर लेते हैं अब इंजन की।
देख सकते हैं आपको 1.5 लीटर का इंजन मिल जाता है, डीजल इंजन है, पावर इसके अंदर आपको 1.5 पीएस की मिलेगी और टॉर्क 250 न्यूटन मीटर का मिलने वाला है। हुड इंसुलेटर इसके अंदर मिल जाता है डीजल होने की वजह से, जो कि हेल्प करता है नॉइज़ को कंट्रोल करने के अंदर। और बात कर लेते हैं वारंटी की, तो भाई इसके अंदर आपको थ्री इयर्स अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी कंपनी की तरफ से मिल जाती है। एवरेज की बात करते हैं तो ट्वेंटी टू इसके अंदर किया क्लेम करता है, जो कि काफ़ी अच्छी मानी जाती है अपने आप में ही, क्योंकि इतनी एवरेज अगर डीजल इंजन दे रहा है। तो आइएगा इस बात कर लेते हैं अब इंटीरियर की। तो इंटीरियर में सबसे पहले बात कर लेते हैं स्टीयरिंग व्हील की। तो स्टीयरिंग व्हील आप देख सकते हो कुछ इस तरह मिलने वाला है। राउंड शेप स्टीयरिंग है। राउंड शेप इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि टॉप मॉडल्स के अंदर आपको डी कट स्टीयरिंग मिलता है। बीच में किया कि बैजिंग आपको इसके अंदर मिल जाती है। ये जो आप कंट्रोल्स देख रहे हैं ये वॉल्यूम कंट्रोल है और फोन वगैरह पिक एंड कट कर सकते हो यहाँ पे। ये वाले कंट्रोल आपको एमआईडी को कंट्रोल करने के लिए मिलते हैं ये बटन्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये वाइपर कंट्रोल मिल जाते हैं, इंडिकेटर कंट्रोल्स यहाँ पर मिल जाएंगे। टिल्टेबल स्टीयरिंग है, आप अपनी हाइट के अकॉर्डिंग टिल्ट कर सकते हैं। टेलीस्कोपिक नहीं आता, अपर वेरिएंट के अंदर मिलने वाला है। बात कर लेते हैं कीज की, तो भाई दो कीज के अंदर आपको मिलने वाली है, दोनों ही की आपको रिमोट मिलने वाली है और फ्लिप की रहने वाली है। कुछ इस तरह से फ्लिप होती है जिसके अंदर आपको लॉक, अनलॉक और बूट अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है। की लगाने के लिए यहाँ पर की लगाएंगे, लग जाओ। और ये आप देख सकते हो, ये यहाँ पर आपको टैकोमीटर मिल जाता है, यहाँ पर आपको मिल जाता है स्पीडोमीटर, बीच में आपको एमआईडी मिल जाती है जिसके अंदर ट्रिप ए, ट्रिप बी, और ये देख सकते हैं यहाँ पर आपको डिजिटल मीटर भी मिल जाता है इसके अंदर। इंजन स्टार्ट स्टॉप का भी ऑप्शन मिलता है भाई। बटन की बात करते हैं, ये रहा बटन, वो इंजन स्टार्ट स्टॉप मतलब ऑटोमेटिक स्टार्ट स्टॉप वगैरह। डीजल है तो यूरिया के लिए भी इसके अंदर आपको लेवल बताता है कि कितना यूरिया है, फुल और एम्प्टी, वो सब चीज़ इसके अंदर बता देता है। बाकी यहाँ पर टीपीएमएस भी मिल जाता है, चारों टायर का अलग अलग प्रेशर बताया गया इसके अंदर। डोर्स, लाइट्स, कन्वीनियंस, ये सारे इसके अंदर आपको फीचर्स मिल जाते हैं। इंस्टेंट एवरेज मिल जाएगा इसमें आ, आपको। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिलने वाली हैं। बाकी अगर मैं बात करता हूँ इसके अंदर आपको डे नाइट आईआरवीएम मिल जाता है, मैनुअल है, आपको सनग्लास होल्डर भी मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं, लाइट्स मिल जाती हैं कुछ इस तरह, केबिन लाइट पीछे की तरफ भी मिलती है आपको, केबिन लाइट, वैनिटी मिरर मिल जाता है इसके अंदर आपको। यहाँ पर आपको पॉकेट होल्डर मतलब टिकट होल्डर मिल जाता है। प्लस अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम की, तो म्यूजिक सिस्टम कुछ इस तरह मिलने वाला है। बटन्स मिलेंगे, बीच में आपको इन्फॉर्मेशन स्क्रीन मिल जाती है और यहाँ पर हज़ार लाइट ऑन करने के लिए मैनुअल एसी कंट्रोल मिल जाते हैं। यहाँ पे स्पेस मिल जाता है, कुछ फ़ोन वगैरह रख सकते हो। और ट्वेल्व वाट का सॉकेट, ये चार्जर मिल जाता है, फास्ट चार्जर, और यूएसबी इसके अंदर आपको पोर्ट मिलने वाला है। बाकी गियर लीवर की बात कर लेते हैं तो भाई इसके अंदर सिक्स फ्रंट वन रिवर्स मिल जाता है। नॉर्मल सी गियर मतलब गियर नॉब है इसके अंदर। दो आपको कप होल्डर मिल जाते हैं, हेडरेस्ट मिल जाता है इसके अंदर आपको, जो कि स्लाइडेबल है, सॉरी स्लाइडेबल नहीं है, और बीच में आपको यहाँ पे स्पेस मिल जाता है इसके नीचे। सिक्स एयर बैग है भाई इसके अंदर, driver side co driver side seat के अंदर आपको मिल जाता है, अपोजिट सीट जिस सीट पर मैं बैठा हुआ हूँ, और ये कर्टन एयर बैग मिल जाते हैं, फाइव और सिक्स अपोजिट साइड आपको मिलने वाला है। ग्रैब हैंडल्स की बात करता हूँ तो काफ़ी स्मूथ फोल्ड होते हैं। प्लस अगर मैं बात करूँ सीट्स की तो भाई ये फैब्रिक सीट इसके अंदर मिलने वाली है। इंटीरियर आप देख सकते हो, कंप्लीट ब्लैक इंटीरियर इसके अंदर आपको मिलने वाला है। ड्यूल टोन का इस्तेमाल Kia Seltos के अंदर नहीं मिलेगा आपको। ड्यूल टोन आपको अपर वेरिएंट में मिलने वाला है, इसमें सिर्फ आपको सिंगल टोन मिलने वाला है। तो गाइज ये थी ड्राइवर साइड को ड्राइवर साइड की वीडियो। अब बात कर लेते हैं पीछे की साइड पैसेंजर साइड की। तो let's go guys. Passenger side में सबसे पहले बात कर लेते हैं पैसेंजर साइड डोर की। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको विंडो का बटन मिल जाता है, आपको स्पीकर यहीं मिल जाएगा, आपको बोतल होल्डर भी मिलने वाला है इसी के अंदर। स्पेस कुछ इस तरह मिलने वाला है रियर सीट के अंदर, और पीछे की तरफ आपको रियर एसी वेंट भी मिल जाते हैं रियर पैसेंजर्स के लिए। नीचे की तरफ आपको चार्जिंग पॉइंट भी मिल जाता है। ग्रैब हैंडल्स आपको अगेन फोल्डेबल मिलते हैं। पीछे हैंड हेडरेस्ट जो हैं आपको एडजस्टेबल नहीं मिलेंगे। और ये देख सकते हो कंप्लीट इंटीरियर। तो गाइज़ ये थी एक वीडियो, आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अब बात कर लेते हैं मेन मुद्दे की। मेन मुद्दा हमेशा हमारा प्राइसिंग होता है, भाई कितने की पड़ने वाली है ये। तो प्राइसिंग आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये एक्स शोरूम कॉस्ट है।